अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे viewers, welcome back to Rubina's kitchen and daily vlogs. तो ये है आठ मार्च वाला आठ मार्च वाली रात और hamza हम सबको है ना आज आइसक्रीम वाली ट्रीट देने वाला है। तो इसीलिए वो अभी से हम सबसे पूछ रहा था कि तुम लोगों को कौन सी फ्लेवर खाना है, यानी अभी जाना, जाने के लिए तो एक दो घंटा बाकी था, लेकिन उसके पहले से उसका चालू हो गया था कि तुम लोगों को कौन सा फ्लेवर खाना है। फिर हम लोग फाइनली यानी डिनर विनर होने के बाद हम लोग सब निकले थे नेचुरल आइसक्रीम जाने के लिए, क्योंकि डेयरी डॉन का एक्सपीरियंस तो हमारा हमेशा का ख़राब होता है। तो हम यहाँ पर आ गए नेचुरल आइसक्रीम की तरफ, यानी कि कॉलेज रोड पर। और hamza की तरफ से आज ट्रीट है, तो देखते हैं कि आज hamza हमको आइसक्रीम खिलाने के बाद उसका मूड ऑफ होता है या वो हैप्पी रहता है। तो फाइनल हम लोग आ गए हैं यहाँ पे नेचुरल आइसक्रीम में और अभी जा रहे ऊपर। और hamza के बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी, पता नहीं उसको क्या हो गया था कि आज मैं तुम लोगों को सबको आइसक्रीम खिलाऊंगा। तो यहाँ पे ये लोग ने सबने डिसाइड कर लिया था कि उनको कौन सा फ्लेवर लेना है। मैंने भी मेरा फ्लेवर बता दिया था, मेरा all time favourite orange pistachio, तो मैंने वो ऑर्डर दे दिया था। hamza ने कुछ चॉकलेट, हमेशा वो चॉकलेट चोको चिप्स वगैरह खाता है और अनम नीदा भी चोको क्रीम ही खाते हैं ज़्यादातर। तो अब यहाँ पे ये सबका ऑर्डर लेकर यहाँ पे खड़ा हो गया था कि अब मैं ऑर्डर दूँ। और यहाँ पे ना ये हंड्रेड रुपीज़ की नोट निकाल के इन काउंटर पे दे रहा था, पर <laughs> लेकिन उसको शायद ऐसा लगा कि हंड्रेड रुपीज़ में चारों की आइसक्रीम आ जाएंगी। उसने उसकी पॉकेट मनी जमा किया हुआ है और उसी से वो खिलाने जा रहा था। अभी हंड्रेड रुपीज़ अंदर रख दिया है और फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसने बाहर दे दिया है, क्योंकि उसका बिल हो गया था दो सौ नब्बे रुपये। तो उसको बहुत ज़्यादा शौक हो गया था कि उसको लगा कि हंड्रेड रुपीज़ में सबकी आइसक्रीम हो जाएगी, लेकिन बेचारा बच्चा उसको पता ही नहीं था, आइडिया ही नहीं थी कि एक स्कूप कितने की आती है। तो ये बार बार मुझे पैसे बता रहा था, अब मेरे पास इतने ही पैसे बचे, अब मेरे पास इलेवन हंड्रेड थे, अब मेरे पास टू नाइन्टी माइनस हो गए, अब मेरे पास इतने बच गए, अब मैं और अभी भी यहाँ पर ना नीदा के साथ में बैठ के हिसाब ही कर रहा था। और उस दिन, जिस दिन हम लोग को आइसक्रीम खिलाने वाला था, उस दिन सुबह से वो हम लोग से पैसे भी ले रहा था, कह रहे रात में तो मैं तुमको आइसक्रीम खिलाने वाला हूँ ना, तो मुझे ये वाला चीज़ चाहिए, तो मुझे इसके पैसे दे दो। मतलब वो मुझसे भी ले रहा था, अनम से भी ले रहा था और नीदा से भी जाके डिमांड कर रहा था, यानी कि जो उसकी छोटी मोटी पाँच पाँच रुपये वाली जो चिप्स वगैरह होती है ना, उसके लिए वो डिमांड कर रहा था। फाइनली उसकी यहाँ पे आइसक्रीम आ गई है, वो खा रहा है, थोड़ा टेंशन में है और बार बार वो हिसाब कर रहा है, नीदा को भी बोल रहा है और मुझको भी बोल रहा है मेरे तो इतने पैसे बचे, मेरे तो इतने पैसे बचे। <laughs> उसको कुछ आइडिया नहीं। नेक्स्ट टाइम वो शायद ना हम लोगों को आइसक्रीम खिलाने नहीं लेके जाएगा। मतलब उसके पहले से प्लान था कि जिस दिन women's day रहेगा ना, उस दिन मैं तुम लोगों को आइसक्रीम खिलाने लेके जाऊँगा। जिस दिन हम लोग डेयरी डॉन गए थे ना, उसी दिन उसने ये प्लान कर लिया था। तो हम लोग यहाँ पे आइसक्रीम खा रहे हैं, hamza की ट्रीट ट्रीट इंजॉय कर रहे हैं। तो हम लोग को तो बहुत मज़ा आया। शायद hamza थोड़ा नर्वस था क्योंकि उसके पैसे जा चुके, वो अभी भी पैसे का ही हिसाब बता रहा था कि मैंने टू नाइन्टी के आइसक्रीम दिलाया हूँ और मेरे पास इतने पैसे बचे हैं। और मैं उसको फिर चिढ़ा रही थी कि हम तू जब डैडी के साथ आता है ना यहाँ पे, तो तब तू यहाँ पे आके दो दो आइसक्रीम खाता है और मिल्क शेक भी मांगता है, तो अभी क्यों नहीं ले रहा है। तो वो फिर फिर से ना वो सबको पूछने लग गया, दिल बहुत बड़ा है उसका, वो फिर से सबको पूछने लग गया कि मम्मी तुम कौन सा खा रहे हो, नीदा तुझे कौन सी चाहिए। <laughs> वो तो हम लोग उससे मजाक कर रहे थे।
हमने सबने एक एक icecream ही खाई और उसने भी खुद ने एक ही icecream खाया और फिर हम लोग आ गए घर पर। और ये अभी भी देखो, ये फिर से उसके पैसे ही गिन रहा है कि अभी उसके पैसे कितने बचे, क्योंकि बहुत दिनों से इसने ये पैसे जमा किया था, कुछ ग्यारह सौ या बारह सौ रुपये है उसके पास तो वो जमा करके रखा हुआ था। अब उसमें से अचानक से दो सौ नब्बे माइनस हो गए। अब पता नहीं वो हम लोग से कैसे वसूल करेगा बाद में। <laughs> तो यहाँ पे हम लोग आ गए घर पे और फटाफट से अनम ना बिस्तर लगा रही थी और अनम बहुत खुश थी उसको लेके तो अनम उसको लाड कर रही थी कि बेचारे उसके भाई के आज दो सौ नब्बे रुपये चले गए, उसने उसको icecream वाइसक्रीम खिलाया है। तो अनम उसको लाड कर रही थी। यहाँ हो गई है नेक्स्ट मॉर्निंग और नीदा का आज है पेपर, यानी कि पहला पेपर है और वो निकली है आज स्कूल के लिए। तो अल्लाह उसका पेपर में अल्लाह उसको कामयाबी दे और उसका पेपर अच्छा से जाए, यानी कि उसके एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं नाइन्थ के फ़ाइनल वाले एग्ज़ाम्स। तो वो जा रही है, थोड़ी नर्वस भी थी पेपर को लेके तो वो जा रही है। और आज है ना मुझे सुबह में srirampur भी जाना है क्योंकि मैं जब यहाँ पे शिफ्ट हुई थी ना नासिक तो वहाँ से मैंने कुछ सामान मेरा लेकर नहीं आई थी। बस मैं ऐसी ही वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी ईद के तीसरे दिन तो मतलब गर्मी तो थी वहाँ पे, पर ईद के तीसरे दिन मैंने ऐसा सोचा था लास्ट ईयर कि अभी मैं ना थोड़ा नासिक में जाती हूँ, वहाँ थोड़ा ना ठंडा क्लाइमेट रहेगा और मुझे थोड़ी वहाँ पे ना पानी का भी प्रॉब्लम आ रहा था नासिक srirampur में, यानी पानी की शॉर्टेज वगैरह हो गई थी। तो मैं ना वहाँ से यहाँ पे आ गई तेवासी ईद के दिन और उसके बाद मैं वापस गई नहीं वहाँ पे। जो भी सामान था मेरा सब वहीं पे था। मैं जाती हूँ कभी कभी थोड़ी थोड़ी चीज़ें लेके आती हूँ, लेकिन आज है ना अभी मैं इसीलिए जा रही हूँ क्योंकि रमज़ान आने वाली है और मेरी सब चीज़ें वहीं हैं रमज़ान वाली भी, तो वो सब मैं जाकर आज वहाँ से फाइनल लेकर आ जाऊँगी। तो ये पहुँच गए हम srirampur, ये है हमारा सैयद बाबा चौक और यहाँ से ही एंटर करना होता है हमें हमारे घर की तरफ जाने के लिए। और जो हमारे बाजू वाले भाभी है ना, ज़किया भाभी, उनके उनके यहाँ पे मुझे आज दावत भी थी क्योंकि मैं बहुत दिनों के बाद जा रही थी। जब मैं फैज़ान के वलीमे में गई थी उसके बाद से मैं अब यहाँ पर आई हूँ। तो भाभी ने यहाँ पर आज मेरे लिए बिरयानी मंगवाई थी बाहर से, और कुछ तंदूर बिरयानी थी और कुछ चीज़ सीख भी मंगवाई थी उन्होंने बाहर से, तो हमने ये खाया, इंजॉय किया। वैसे ये जो अ, मेरे पड़ोसी है ज़किया भाभी, लेकिन मेरे अपनों से भी ज़्यादा अपने हैं। तो मुझे इन मतलब इन इनके साथ ही मैं यहाँ पे अठारह साल रही हूँ, तो इनके साथ मुझे अच्छा कॉन्फिडेंस आता था वहाँ पे। यानी कि एक अनजान गाँव में मैं वहाँ जाके रहती थी तो जो भी मुझे हिम्मत आती थी ना, ये लोग की वजह से ही आती थी। तो ये है ज़ीशान मेरा भतीजा, और इसका तो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट था srirampur में। इसके सिवा तो मैं कहीं पे भी बाहर नहीं जा पाती थी। ये था तो मैं थी, ऐसा होता था। यानी मैं और ज़ीशान हमेशा बाहर जाते रहते थे। तो ज़ीशान यानी कि मुझे सगी चाची से भी ज़्यादा अपना समझता है। वो भाभी थे जो उसके बाजू में बैठे थे, यानी कि ज़ीशान की अम्मी, और उनके बाजू में जो बैठी थी वो थी फैज़ान की, यानी कि मेरे बड़े भतीजे की बीवी, तो वो भी थी। और हमने अच्छे से खाना एंजॉय किया। यहाँ पे फिर मैं आ गई हूँ आपको घर बताने के लिए, तो वो मैंने बताया आशियाना और सोनी, जैसे कि रत्ना यहाँ पे है मेरे पास, वैसे ये दोनों मेरे पास बहुत पहले से थे। यानी मैंने जब से घर लिया था वहाँ पे कुछ दस बारह साल से दोनों मेरे पास आते, दोनों बहनें हैं।
और ये रहा घर का पसारा, यानी कि मैं फाइनल सब खाली कर रही थी। मेरा बेडरूम मैंने ऑलरेडी पूरा खाली कर चुकी हूँ। बस जो कुछ चीज़ें जैसे कि एसी, इन्वर्टर और बाकी की सब चीज़ तो मैंने यहीं पे रफ़ा दफ़ा कर दी है, जो मुझे नहीं ले जानी थी चीज़ें। जैसे कि अभी फ्रिज भी वहाँ पड़ा है तो अभी उसे भी सेल कर देंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे तो नासिक में ले लिया है। तो बस बाकी जितना भी सामान था वो मैंने सब अच्छे से बॉक्स पैकिंग कर ली है। ये कुछ यहाँ पर मेरा बिस्तर वगैरह पड़ा है तो इसको भी ले जाना है मुझे। तो अब देखते हैं कैसे कार में एडजस्ट होता है। अगर कार में नहीं एडजस्ट होगा तो फिर से आना पड़ेगा और फिर से मुझे ये सामान लेके जाना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल जितना आएगा उतना मैं सामान लेके जाऊंगी। तो ये रही कार जो है ना, हमने टेम्पो बना लिया था, तो आधा सामान मैंने आगे रखा था, आगे आधा सामान मैंने पीछे डिक्की में रख दिया था। फाइनली हम लोग जल्दी जल्दी से निकल गए हैं और रात में ही पहुंच गए थे, लेकिन सामान ऊपर नहीं ला पाए थे क्योंकि नीचे ना कुछ फंक्शन चालू था अपार्टमेंट में, तो मैं वहाँ से सामान नहीं ला पाई। तो अभी ये नेक्स्ट मॉर्निंग के नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है और नीदा और hamza सब सामान बेचारे स्कूल से आने के बाद नीदा सब मुझे सामान ला के दे रही थी। अब सामान जब आ ही गया है तो मुझे अब उसको सब उसको जगह पे सेट करना है। तो बस मैंने सोचा कि जो किचन का ऊपर वाला हिस्सा है वो आज मैं सफाई कर ही देती हूँ। तो रमज़ान वाली जो सफाई है फाइनली मेरी स्टार्ट हो चुकी है किचन को लेके। बाकी जो बेडरूम्स है वो तो मैं हमेशा साफ़ करती ही रहती हूँ, लेकिन किचन की डीप क्लीनिंग को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो कम से कम मुझे इसको दो दिन लगेगा। तो ये आज पहला दिन था, तो मैं सब ऊपर की जितने भी कैबिनेट्स है जहाँ पे मैं मेरे कांच के बर्तन वगैरह रखती हूँ, क्रॉकरी वगैरह, तो बस आज मैं वो वाला क्लीन कर लूँगी। और जो रत्ना है वो जितने भी वहाँ से मेरे जर्मन के और स्टील के जो बर्तन आए हैं डब्बे वगैरह, वो उसको अच्छे से साफ़ करके घस के फिर मैं उसमें से चेक कर लूँगी कि कौन से मुझे रखना है, कौन से मुझे डिस्कार्ड कर देना है। वो चेक करने के बाद फिर मैं उसे निकाल दूँगी। तो बस यही अभी आपको आगे सब आने वाले व्लॉग्स में इंशाल्लाह सब यही देखने मिलेगा कि मैं कैसे सफाई कर रही हूँ, डीप क्लीनिंग मैं किचन में क्या कर रही हूँ, और कुछ रेसिपीज़ भी जैसे प्री रमज़ान की जो मैं स्टोर करके रखती हूँ इंशाल्लाह वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी। तो बने रहना मेरे व्लॉग में। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको ये मेरी ये वाली रूटीन अच्छी लगी होंगी और hamza की ट्रीट आपको अच्छी लगी होंगी जो उसने हमको women's day पे दिया था, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर लेना, ज़रूर आगे शेयर कर लेना और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।